Examdwar चैनल पर स्वागत है। लाइक करें हमारे वीडियोज़ को, साथ ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नए वीडियोज़ मिलते रहे।
हेलो फ्रेंड्स, Examdwar चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं इंद्रजीत हाजिर हूँ आप सबके सामने एक शानदार टॉपिक लेकर। इसमें हम बात करेंगे नोबेल पुरस्कार। नोबेल पुरस्कार जिन जिन विजेताओं को घोषित किया जा रहा है, अभी अक्टूबर का महीना चल रहा है और उसमें 2020 का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की जा रही है। जिनको भी नोबेल पुरस्कार दिया जाना है उनके नाम की घोषणा की जा रही है। तो उसी घोषणा को लेकर हम हाजिर हैं और आप सबके सामने प्रतियोगी परीक्षा के लिए यह रामबाण साबित हो सकता है। आपका एक से दो नंबर कंफर्म हो सकता है, तो आप ये वीडियो जरूर देखें। इसके साथ ही अभी फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार की घोषणा कर दिया गया है, वो छः छः अक्टूबर 2020 को, छः अक्टूबर 2020 को फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार की घोषणा किया गया है और ये तीन लोगों को दिया गया है, तीन वैज्ञानिकों को दिया गया है, उनके नाम भी मैं आपको बताऊंगा। साथ ही सात अक्टूबर, सात अक्टूबर को रसायन विज्ञान, रसायन का नोबेल पुरस्कार की घोषणा कर दिया गया है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में और वो कौन लोग हैं जिनको रसायन का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। अगर आप Examdwar चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। साथ ही सरकारी नौकरी की बेहतर ऑनलाइन तैयारी के लिए Examdwar चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ आपको बेहतर तैयारी कराई जाती है। भौतिकी का नोबेल पुरस्कार, मैंने आपको बताया कि भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दे दिया गया है, ये तीन वैज्ञानिकों को दिया, दिया गया है। किसको? तीन वैज्ञानिकों को। एक ये है, एक ये और एक ये एक महिला है, दो पुरुष और एक महिला को दिया गया है। आइए मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगा, सिर्फ नाम बता देता हूँ। ज़्यादा जानकारी के लिए मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार 2020 का लिंक दे दूंगा, वो भी आप जरूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपको। मैं अभी तो इस वीडियो में आपको सिर्फ नाम बता देता हूँ, बाकी सारी जानकारी उस वीडियो में है। भौतिकी के जो नोबेल पुरस्कार जिनको दिया गया उनके बारे में सारी जानकारी दिया गया है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप वो जरूर देखिएगा। फिलहाल मैं आपको इनके नाम बता देता हूँ जो भौतिकी के नोबेल पुरस्कार दिए गए हैं। तो ये है रोजर पेनरोज। रोजर पेनरोज को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। ये तीन लोगों को दिया गया है, लेकिन इसमें 50 यानी आधा में रोजर पेनरोज को दिया गया है और आधा को दो पार्ट में डिवाइड करके इन दोनों लोगों को दिया गया है। इन दोनों, एक इसमें महिला है, ये एक महिला है। चलिए दूसरे, दूसरे कौन है? तो दूसरे हैं रेनहार्ड गेंजल, रेनहार्ड गेंजल और तीसरे हैं एन, एंड्रिया गेज, एंड्रिया गेज, ये तीसरी है एंड्रिया गेज। चलिए आगे देखते हैं। हमने कहा था फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार ये तीन, इस साल का नोबेल पुरस्कार तीन वैज्ञानिकों को मिला है, रोजर पेनरोज, रेनहार्ड गेंजल और एंड्रिया गेज को। किस लिए दिया गया है? तो ब्लैक होल से जुड़ी खोज के लिए दिया गया है। ज़्यादा जानकारी के लिए आपको मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, लिंक दिया होगा आपको नोबेल, नोबेल प्राइज 2020, आप वो वीडियो जरूर देखिएगा, उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी दिया हुआ है। चलिए ये कब घोषणा किया गया है? तो ये 6 अक्टूबर 2020 को इसकी घोषणा की गई है। और ये दिया कब जाता है? तो ये 10 दिसंबर को, 10 दिसंबर को हर साल 10 दिसंबर को नोबेल प्राइज दिया जाता है। साथ ही नोबेल प्राइज में मिलता क्या है? तो इसमें एक गोल्डन, गोल्ड मेडल के साथ 11 लाख डॉलर से ज़्यादा कैश प्राइज मिलता है। क्या? गोल्ड मेडल और 11 लाख से ज़्यादा कैश प्राइज दिया जाता है। किसके नाम पे दिया जाता है? तो स्वीडिश इन्वेस्टर अल्फ्रेड नोबेल के नाम पे दिया जाता है। और 10 दिसंबर को ही क्यों दिया जाता है? तो चूंकि 10 दिसंबर को इन, इनकी मृत्यु हो गई थी, इसलिए 10 दिसंबर के 10 दिसंबर को ही ये दिया जाता है। चलिए, तो ये हो गई फिजिक्स की बात। अब चलते हैं, अब 7 अक्टूबर को घोषणा हुई है किसकी? रसायन, रसायन Chemistry के नोबेल पुरस्कार की घोषणा हुई है 7 अक्टूबर को। तो आइए जानते हैं रसायन के बारे में। आप इसका फिजिक्स के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार पूरा देख सकते हैं। अब रसायन, रसायन का नोबेल पुरस्कार 2020 की भी घोषणा कर दी गई है और ये भी दो महिला को दिया गया है। रसायन का नोबेल पुरस्कार इन दोनों महिला को दिया गया है, एक ये है और दूसरी इनको दिया गया है। इनका नाम क्या है? तो आइए मैं आपको बता देता हूँ। इनका नाम है इमैनुअल चारपेंटियर। क्या? इमैनुअल चारपेंटियर। और दूसरी महिला है जेनिफर, जेनिफर डांडना। दूसरी महिला कौन है? जेनिफर डांडना। इनको क्यों दिया गया है? इनको दिया गया है for the development of a method of genome editing. Genome editing की डेवलपिंग के लिए इनको ये नोबेल पुरस्कार दिया गया है। क्या चीज़ का? ये रसायन का नोबेल पुरस्कार 2020 देने की घोषणा की गई है। दिया कब जाएगा? तो ये 10 दिसंबर को दिया जाएगा। जब भी दिया जाएगा मैं फिर एक वीडियो लाऊंगा, सभी को एक साथ आपको एक वीडियो में बता दूंगा। तब तक के लिए आप ये वीडियो और इससे पहले जो फिजिक्स का वीडियो आ चुका है वो आप जरूर देख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आने वाले हर एग्जाम में, चाहे वो रेलवे के एग्जाम हो, SSC के एग्जाम हो, बैंक के एग्जाम हो या फिर रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम हो, किसी भी स्टेट लेवल के एग्जाम हो व कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम हो, सभी में ये पूछे जाते हैं। नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज से एक या दो नंबर के पक्का ही पूछे जाते हैं। चलिए आगे चलते हैं। और ये नोबेल पुरस्कार देता कौन है? तो ये the Royal Swedish Academy of Sciences, इसके द्वारा दिया जाता है। चलिए आगे देखते हैं इसके बारे में। नोबेल प्राइज रसायन विज्ञान में के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार चारपेंटियर और डानना को देने की घोषणा की गई है। अभी ये घोषणा कब की गई है यह भी आपसे पूछा जा सकता है। तो 7 अक्टूबर 2020 को ये देने की घोषणा की गई है। आइए जानते हैं रसायन विज्ञान के क्षेत्र में 2020 का नोबेल पुरस्कार जीनोम एडिटिंग पद्धति का विकास करने के लिए, किस चीज़ का? तो जीनोम एडिटिंग पद्धति का विकास करने के लिए इमैनुअल चारपेंटियर और जेनिफर डानना को देने की घोषणा बुधवार यानी 7 अक्टूबर को की गई है। आगे देखते हैं इसके बारे में। यही है वो दोनों महिला, दोनों महिला यही है, चारपेंटियर और डांडना। चलिए आपको इनको नाम याद रखना है। आगे देखते हैं इनके बारे में।
इमैनुअल चारपेंटियर का जन्म उन्नीस सौ अड़सठ में, ये कहाँ की है ये भी याद रखना है क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो इमैनुअल चारपेंटियर का जन्म उन्नीस सौ अड़सठ में जुइसी सर ओर्ग फ्रांस में हुआ था। चारपेंटियर कहाँ की है? तो ये फ्रांस की है। उन्होंने पीएचडी उन्नीस सौ पंचानवे में इंस्टीट्यूट पास्चर पेरिस फ्रांस से की है। वह जर्मनी के बर्लिन में Max Planck unit for the science of pathogens की निदेशक है। कौन? चारपेंटियर। और ये इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था फ्रांस में। आइए अब जानते हैं जेनिफर डाडना के बारे में। तो जेनिफर डाडना का जन्म उन्नीस सौ चौंसठ में वाशिंगटन डीसी यूएस में हुआ था। ये यूएस डीसी यानी अमेरिका में इनका जन्म हुआ था। उन्होंने पीएचडी अठारह सौ नवासी Harvard medical school Boston US से की। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया बर्कली यूएस में यूएस में प्रोफेसर है। अभी ये डाडना क्या है? तो ये प्रोफेसर है। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो यूएस अमेरिका में हुआ था, वाशिंगटन डीसी में। चलिए आगे देखते हैं। अब जीनोम एडिटिंग, जीनोम एडिटिंग के लिए उनको रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। लेकिन जीनोम एडिटिंग है क्या, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो जीनोम एडिटिंग क्या है? यह एक ऐसी पद्धति है जिसके जरिए वैज्ञानिक जीव जंतु के डीएनए में बदलाव करते हैं। किसके? जीव जंतु के डीएनए में बदलाव किया जाता है। यह प्रौद्योगिकी एक कैंची की तरह काम करती है जो डीएनए को किसी खास स्थान से काटती है। इसके बाद वैज्ञानिक उस स्थान से डीएनए के काटे गए हिस्से को बदलते हैं। इसे रोगों के उपचार में मदद मिलती है। इसे ही जीनोम एडिटिंग कहा जाता है। चलिए आगे देखते हैं। इस पुरस्कार के तहत कौन से रसायन विज्ञान के पुरस्कार के तहत एक स्वर्ण पदक और पुरस्कार की राशि के रूप में दस दशमलव एक लाख डॉलर से अधिक नकद राशि दी जाती है। मुद्रास्फीति के मद्देनज़र पुरस्कार की राशि हाल ही में बढ़ाई गई थी। चलिए इसी के साथ आज का हमारा ये सेशन समाप्त होता है। अगर आप Examdwar चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। साथ ही आपको बता दें ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है एग्जाम की दृष्टि से। सभी एग्जाम में इससे प्रश्न एक या दो प्रश्न आएंगे ही नोबेल पुरस्कार से, किसी भी नोबेल पुरस्कार से। तो मैं आपको सभी नोबेल पुरस्कार बताऊंगा। साथ ही अभी मैं सिंगल सिंगल बता देता हूं, जब ये सभी नोबेल पुरस्कार की घोषणा हो जाएगी तो मैं सभी का एक साथ में वीडियो डाल दूंगा। उससे पहले अभी जो डाला गया उसे आप देखते रहिए ताकि आपको रिवाइज होता रहेगा। Examdwar चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब के बगल में एक बेल आइकन है उसे भी दबा ले, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार यानी भौतिक का नोबेल पुरस्कार की घोषणा किया जा चुका है, उसके बारे में मैंने वीडियो बनाया था, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहां से आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। उसमें तीन वैज्ञानिकों को नोबेल पुरस्कार दिया गया है, दो पुरुष और एक महिला को दिया गया है। उनके बारे में हम, हमने उसमें पूरी तरह से डिस्कस किया है, तो वो वीडियो भी आप जरूर देखें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है।
आप Examdwar चैनल पे मैथ, जीके और रीजनिंग के वीडियो देख सकते हैं। सभी का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। साथ ही आप हमसे WhatsApp group के माध्यम से जुड़ सकते हैं, TELEGRAM, INSTRAGRAM, Facebook के माध्यम से जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप का लिंक, साथ ही INSTRAGRAM, TELEGRAM और फेसबुक से जुड़ने के लिए एट द रेट Examdwar Search करें और व्हाट्सएप से जुड़ने के लिए इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से आप डायरेक्ट हमारे WhatsApp group को ज्वाइन कर सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।